नमस्कार, एलन संचार में आप सबका स्वागत है। कहां पिछडे बच्चों के लिए यदी एलन करे प्रियास, तो गोवा सरकार है साथ। एलन पी एंचीफ ने कराया दो दियों से गर्बा महत्सव, एलन सत्यार्थ में हुआ कारिक्रम, सजे धजे सदस्यों ने डांडिया कर बांधा, समा। एलन नीट अचीवर स्टूडेंट्स के लिए औरिंटेशन, सेशन का आयोजन, करीब 1750 स्टूडेंट्स हुए शामिल, एलन के टीचिंग मेथड को जाना। IIG स्टूडेंट्स के लिए ओपन सेशन का आयोजन, विशेशग्यों ने स्टूडेंट्स को किया संबोधित, हजारों स्टूडेंट्स हुए शामिल देश की सबसे बड़ी परिक्षाओं में से एक टैलन्टेक्स 2023 के पहले फेज की परिक्षा रविवार को देश के 11 राच्यों में हुई परिक्षा में शामिल होने के लिए देश भर के बच्चों में खासा उत्सा दिखाई दिया पहले फेज में चंडीगर, दिल्ली, गोवा, गुजरात, हरियाना, हिमाचिल प्रदेश, जम्मू कश्मीर, महारास्ट, पंजाब, राजस्थान और उत्राखन में दोपैर एक बजे से तीन बजे के बीच में ये परिक्षा आयोजित की गई राजस्थान में 20,417 स्टूडेंट परिक्षा में शामिल हुए एलन के ओर से स्टूडेंट्स के मारदर्शन और सेल्फ स्टडी टिप्स देने के लिए हम होंगे कामियाब सेशन का आयोजिन किया गया जहां मेडिकल कोर टीम के सदस्ये पीबी सकसैना सर, एसबी सकसैना सर, डॉक्टर गौरव माहेश्वरी सर और अजे जांगिट सर ने स्टूडेंट्स को सम्भोधित किया बच्चों को एलन में हो रही, पढ़ाई में अपनी पर्फोर्मेंस में सुधार करने के टिप्स दिये गए, इसके अलावा बच्चों को योगा भी सिखाया गया गोवा विधान सभा अध्यक्ष रमेश दावड कर कोटा एलन आयस, तोरान एलन डारेक्टर नवीन माहेश्वरी सर, सीनियर फेकल्टीज ने उनका भववे स्वागत किया रमेश दावड कर ने एलन सिस्टम को सराहा, उन्होंने कहा कि एलन का नाम सुना था, लेकिन जब कोटा आ कर देखा, तो जो सुना था, एलन को उससे भी बहतर पाया है उन्होंने कहा कि गोवा के पिछड़े छेत्रों के बच्चों की अच्छी शिक्षा के लिए यदि एलन कोई प्रियास करता है, तो गोवा सरकार एलन के साथ है एलन पी एन सीफ के ओर से एक और दो अक्टूबर को दो दियसिये गर्वा महतसव का आयोजिन किया गया जवाहर नगर इस्थित एलन सत्यार्थ में ये कारिक्रम आयोजित किया गया यहां डारेक्टर राजेश महेश्वरी सर, नवीन महेश्वरी सर, आविरल महेश्वरी सर ने फैकल्टीज का उत्सा बढ़ाया आक्रिशक परिधानों में सजे धजे सदस्यों ने राजस्थानी गुजराती संगीत के साथ में बॉलीबूट धुनों पर ताल से ताल मिलाकर एक से बढ़कर एक गर्वा प्रस्तूतियां दी एलन ने नीट अचीवर फेज आट के स्टूडेंट्स के लिए औरिंटेशन सेशन का आयोचन किया इन दो सेशन में 1750 से अधिक स्टूडेंट्स और उनके माता पिता ने बड़े उत्सा के साथ हिस्सा लिया इस आउसर पर स्टूडेंट्स को एलन के टीचिंग बैथन के बारे में जवानकारी दी गई और साथ ही स्टूडेंट्स को अपने लक्ष को प्राप्त करने के लिए प्रेरित किया गया एलन की ओर से IIT students के लिए open session का आयोजन किया गया session में हजारो students शामिल हुए इस दोरान विशिशग्यों द्वारा students को संबोधित किया गया साथ ही students को गहनता से subject wise समझाया गया experts की ओर से subject wise study करने और साथ ही revision tips के बारे में भी students को बताया गया स्टूडेंट्स का करियर बनाने के लिए एलन हमेशा आगे रहता है जेई की तयारी कर रहे स्टूडेंट्स के मारदर्शन के लिए 9 अक्टूबर को करियर गाइडेंट सेशन का आयोजन किया गया जहां करियर काउंसलिंग हेड अमित आहूजा सर ने स्टूडेंट्स को जई के बाद में इंजिनीरिंग में करियर की संभावनाय और किस रैंक पर कौन सा कॉलेज मिल सकता है ऐसे कई सवालों का जवाब दिया एलन अपने बच्यों के साथ साथ अपने स्टाफ मेंबर्स का भी पूरा खयाल रखता है एलन अपने स्टाफ के लिए 2 अक्टूबर को ब्लू किंग्डम वाटर पार्क में वन विहार पिकनिक का कारिक्रम रखा यहां 1500 से अधिक एलन स्टाफ मेंबर्स ने एक साथ मिलकर खुब इन्जोय किया स्टाफ का उत्सा बढ़ाने के लिए डारेक्टर नवीन माहिश्वरी सर से परिवार पहुँचे एलन की ओर से सामाजिक सरोकारों के तहट कोटा में पुलिस महा निदेशक राजस्था आनश्री M.L. लाठर ने पुलिस लाइन कोटा में नव निर्मित पुलिस बैरक का लोकार पन किया ये पुलिस बैरक एलन परिवार दुआरा पित्र पुरुष श्री लक्ष्मी नारायन जी माहिश्वरी की स्मर्ती में तयार करवाया गया डारेक्टर नवीन माहिश्वरी सर ने कहा कि यहां सो पुलिस कर्मी एक साथ एक समय पर ठैर सकेंगे यहां भोजन और आराम करने की भी सुईधा होगी फिलाल एलन संचार में इतना ही एलन से जुड़ी तमाम खबरों के लिए आप देखते रहें एलन संचार नमस्कार